हरे कृष्णा। नित्यानंद त्रयोदशी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। सृष्टि की रचना के समय आदि पुरुष भगवान श्री कृष्ण के सबसे प्रथम विस्तार अनंत शेष या बलराम जी श्री चैतन्य महाप्रभु की लीला में श्री नित्यानंद प्रभु बनकर प्रकट होते हैं। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण के साथ बलराम जी हैं, भगवान श्री राम के साथ लक्ष्मण जी हैं, उसी प्रकार श्री चैतन्य महाप्रभु जो स्वयं भगवान श्री कृष्ण हैं, उनके साथ कलयुग के जीवों का उद्धार करने के लिए श्री नित्यानंद प्रभु प्रकट होते हैं। भगवत धाम में प्रत्येक आत्मा अपने स्वरूप के अनुसार भगवान के साथ नित्य पाँच भावों जैसे शांत भाव, दास्य भाव, साख्य भाव, वात्सल्य भाव तथा माधुर्य भाव में से किसी एक भाव में उनकी सेवा करती है। नित्य धाम की प्राप्ति के पश्चात कोई भी आत्मा इस जन्म मृत्यु जरा व्याधि के युक्त स्थूल शरीर में वापस कभी नहीं आती और ऐसे भगवत धाम की प्राप्ति करवाने तथा बद्ध एवं पति जीवों के उद्धार करने के लिए कलयुग में अवतरण हुआ श्री चैतन्य महाप्रभु का तथा उनकी लीला में उनके प्रमुख सेवक हैं नित्यानंद प्रभु। वे और कोई नहीं, स्वयं बलराम जी हैं। प्रेम से उन्हें निताई इस नाम से भी पुकारा जाता है। बाल्यावस्था से ही नित्यानंद प्रभु अपने मित्रों के साथ भगवान की अनेक लीलाओं का खेल के रूप प्रस्तुत करते थे। कभी-कभी वे श्री कृष्ण लीला से जुड़े प्रसंगों का नाट्य रूपांतर करते तो कभी रामायण में लक्ष्मण जी की लीलाओं का प्रदर्शन करते थे। महाप्रभु जी के प्रमुख पार्षद और संगी नित्यानंद प्रभु ने हरिनाम संकीर्तन को अत्यधिक प्रचारित करके भक्ति आंदोलन को गति प्रदान की थी। कलयुग में बद्ध जीवों के उद्धार हेतु जो हरे कृष्ण महामंत्र है उसे जन जन पहुँचाने के लिए नित्यानंद प्रभु हर व्यक्ति के घर घर जाकर उनसे नम्र निवेदन करते थे कि वे हरि नाम को अपने जीवन का अंग बनाकर अपना जीवन सफल करें। इस तरह उन्होंने असंख्य जीवों में भगवान के नाम रूपी कृपा को बांट दिया है। वे हर जीव के गुरु स्वरूप हैं जो भगवान से हमारे संबंध को उजागर करने में हमारी सहायता करते हैं। नित्यानंद प्रभु के आश्रय बिना हमें चैतन्य महाप्रभु की कृपा कभी नहीं मिल सकती। वैष्णव आचार्यों ने स्पष्ट कहा है कि जो लोग नित्यानंद प्रभु की कृपा प्राप्त किए बिना श्री चैतन्य महाप्रभु को समझने की कोशिश करेंगे वो कभी सफल नहीं होंगे। भगवान चैतन्य महाप्रभु की चरण कमलों तक पहुँचने के लिए आदि गुरु के रूप में नित्यानंद प्रभु से बहुत निष्ठापूर्वक प्रार्थना करनी चाहिए।
अपने गुरु की उपस्थिति में सदैव नित्यानंद प्रभु की उपस्थिति देखनी चाहिए, क्योंकि गुरु नित्यानंद प्रभु के प्रेम और दया की जीवित अभिव्यक्ति है। परम कृपालु श्री नित्यानंद प्रभु के चरित्र का वर्णन करते हुए शास्त्रों में एक बहुत सुंदर श्लोक आता है। प्रेमे मत नित्यानंद कृपा अवतार, उत्तम अधम किछु न करे विचार। अर्थात नित्यानंद प्रभु भगवान के प्रति प्रेम में ऐसे मग्न है कि योग्यता, अयोग्यता देखे बिना सभी में भगवान का यही शुद्ध प्रेम बांटते रहते हैं। संसार के सबसे पति जीवों के उद्धार हेतु प्रकट हुए करुणा के सागर श्री नित्यानंद प्रभु और हमारे जीवन में उनकी करुणा का प्राकट्य होता है हमारे गुरु के रूप में। इसलिए नित्यानंद त्रयोदशी के इस शुभ दिवस पर आइए अपने गुरु और उनकी शिक्षाओं के प्रति और भी प्रतिबद्ध हो जाएं और नित्यानंद प्रभु से कृपा की याचना करें, जिससे श्री चैतन्य महाप्रभु के संकीर्तन आंदोलन में हम तन और मन से समर्पित होकर विश्व भर में हरिनाम की महिमा का प्रचार कर सकें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.